नमस्कार किसान भाइयों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Laxmi Farming में। किसान भाइयों, आज हम आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आए हैं और आज की इस वीडियो में हम आपको एक खरपतवार नाशक दवा के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम जिस खरपतवार नाशक दवा के बारे में चर्चा करने वाले हैं उसका नाम है saathi. यह saathi herbicide जो है यूपीएल कंपनी का है। इसको कई बार किसान भाई upl saathi के नाम से भी जानते हैं। किसान भाइयों, यह एक बहुत ही बढ़िया खरपतवार नाशक है जो आपकी फसलों में खरपतवारों को उगने ही नहीं देता। इस खरपतवार नाशक दवा का इस्तेमाल ज़्यादातर तो धान की फसल में ही किया जाता है। इसका इस्तेमाल धान की फसल में अलग-अलग अवस्था में किया जाता है, जैसे कि नर्सरी डालते समय और रोपाई करते समय। किसान भाइयों, धान की फसल में खरपतवार दो बार उगते हैं, एक तो नर्सरी डालते समय, दूसरा जब हम धान की रोपाई खेतों में करते हैं। इन दोनों ही समय पर इस खरपतवार नाशक दवा का इस्तेमाल किसान भाई करते हैं, जिससे उनकी धान की फसल में खरपतवार ना उगे। आज की इस वीडियो में हम आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं कि आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है, कितनी मात्रा में करना है और यह खरपतवार नाशक दवा कितने दिन के अंदर आपको रिजल्ट दिखाएगी, कितने दिन के अंदर आपको इसका रिजल्ट दिखना शुरू हो जाएगा, इसके बारे में पूरी जानकारी आपको आज की इस वीडियो में मिलने वाली है। किसान भाइयों, यह जो खरपतवार नाशक दवा है यूपीएल कंपनी की saathi, यह एक ऐसी खरपतवार नाशक दवा है जो बहुत ही कम दिनों के अंदर प्रभाव दिखाती है। इसका असर बहुत ही कम दिनों के अंदर देखने को मिलता है। इसका इस्तेमाल आपको अपनी धान की फसल में खरपतवारों के अंकुरण से पहले करना चाहिए। यह एक प्री इमरजेंस herbicide होता है। इसका अर्थ होता है कि आपको इसका इस्तेमाल अपनी धान की फसल में खरपतवारों के उगने से पहले ही करना चाहिए। दोस्तों, यह जो खरपतवार नाशक दवा है इसकी मार्केट में बहुत ढेर सारी पैकिंग अवेलेबल है। आपकी जितनी आवश्यकता हो उतनी ही खरीद कर अपनी धान की फसल में इसका इस्तेमाल करें। यदि आप एक बार इसका इस्तेमाल अपनी धान की फसल में कर देंगे तो आपकी धान की फसल में खरपतवार कभी भी नहीं उगेंगे। दोस्तों, इस खरपतवार नाशक दवा का इस्तेमाल जैसा कि मैंने आपको बताया कि खरपतवारों के उगने से पहले करना चाहिए, तभी यह आपको बेस्ट रिजल्ट निकाल कर दे सकती है। चलिए अब बात करते हैं कि इसमें कौन सा टेक्निकल होता है। इसके अंदर जो टेक्निकल होता है वह है पायरोजोसल्फ्यूरॉन एथिल 10% डब्ल्यू पी या पाउडर फॉर्म में होता है। बहुत ही कारगर दवा है जो किसी प्रकार के खरपतवारों को आपकी धान की फसल में उगने ही नहीं देती है। दोस्तों, चलिए अब बात करते हैं कि आपको इसका इस्तेमाल अपनी धान की फसल में कब और कैसे करना चाहिए। इसका इस्तेमाल आपको अपनी धान की फसल में नर्सरी के समय, नर्सरी छींटते समय और रोपाई करते समय करना चाहिए।
किसान भाइयों, नर्सरी छींटते समय जब आप अपनी धान की नर्सरी छींट रहे हैं, नर्सरी छींटने के दो से तीन दिन बाद आप इस दवा का इस्तेमाल करें। कभी भी नर्सरी छींटते समय इस दवा का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि यह जो दवा है वह ज्वलनशील होती है और जो आपकी धान की नर्सरी है वह अभी ही हाल ही में अंकुरित नर्सरी है जो आपने एक दिन पहले भिगोया था, उसके अंदर जो कनखा निकला है वो बहुत ही मुलायम और कोमल होता है। यदि आप दवा और धान की नर्सरी को एक साथ छींट देंगे तो आपकी जो धान की नर्सरी है वह झुलस जाएगी, अच्छे ढंग से अच्छे तरीके से उसका जमाव नहीं हो पाएगा, कम आपकी धान की नर्सरी का जमाव होगा। इसलिए आप भूल कर भी कभी भी धान की नर्सरी और दवा एक साथ ना छींटें। पहले धान की नर्सरी को छींट दें और दवा उससे दो से तीन दिन बाद आप उसमें डालें। दवा को डालने का तरीका क्या है कि किसान भाइयों, जैसे आपने एक बिस्वा खेत में अपनी धान की नर्सरी को डाला है तो इसकी 20 ग्राम की पैकिंग आती है, वह आप ले लें और उसके में अंदर आप दो लीटर की एक बॉटल ले लीजिए और उसमें आप डेढ़ से दो लीटर पानी में इसको घोल दीजिए। दवा को जो 20 ग्राम की पुड़िया है इसको पूरा उसमें घोल दीजिए और ढक्कन पर दो से तीन बड़े बड़े बढ़िया छेद कर दीजिए और पानी जिससे टिप टिप करके बूंद करके गिरे और इसको अपनी धान की जो मेड़ है, क्यारी है, उसके चारों ओर से अच्छे से छींट दीजिए। और दोस्तों, छींटने के बाद, छिड़कने के बाद जो ये दवा है आपको जैसे छिड़क देंगे वैसे ही इसका जो प्रभाव है तुरंत शुरू हो जाएगा और ये आपकी धान की नर्सरी में खरपतवारों को बिल्कुल भी उगने नहीं देगी। किसान भाइयों, यदि आप इस यूपीएल कंपनी की जो दवा है saathi, इसका इस्तेमाल रोपाई के समय करना चाहते हैं तो रोपाई के समय भी कर सकते हैं। और दोस्तों, यदि आप इसका रोपाई के समय इस्तेमाल कर देंगे तो आपकी धान की जो खेत में जो खरपतवार उगाते हैं वह बिल्कुल भी नहीं उगेंगे। यह एक बहुत ही बढ़िया दवा है जो सभी प्रकार के खरपतवारों को उगने से रोकती है। चलिए बात करते हैं कि आपको कितनी मात्रा में इसका इस्तेमाल अपनी धान की खेत में करना चाहिए जब आप रोपाई कर रहे हैं। तो एक एकड़ के लिए दोस्तों आपको 80 से 100 ग्राम इस दवा का इस्तेमाल करना चाहिए। दवा को इस्तेमाल करने की विधि किसान भाइयों वही सेम है। आपको बस क्या करना है कि इस दवा को थोड़ा सा ज़्यादा मात्रा में पानी में घोलकर तो अपने खेतों में इसका अच्छे से छिड़काव करना है। चाहे तो आप क्या नाम है बॉटल में भरकर भी छिड़काव कर सकते हैं, नहीं तो स्प्रे मशीन के माध्यम से भी आप इसको छिड़काव कर सकते हैं। मेड़ के चारों ओर से भी कर दीजिएगा किसान भाइयों, और थोड़ा सा खेत के अंदर घुस कर भी आप कर सकते हैं, लेकिन रोपाई करने के बाद ही इसका इस्तेमाल करिएगा। रोपाई करने से पहले करने की कोई आवश्यकता नहीं है। रोपाई करने के बाद आप इसका इस्तेमाल अपनी धान के खेत में कर सकते हैं और आपके धान के खेत में यह बिल्कुल ही खरपतवारों को उगने नहीं देगा। दोस्तों, यह एक बहुत ही बढ़िया herbicide है जो आपकी धान की फसल में खरपतवारों को उगने नहीं देता है। यदि आप इसका इस्तेमाल अपनी धान की फसल में करेंगे तो आपकी धान की फसल में खरपतवार बिल्कुल भी नहीं उगेंगे और इसका जो असर होता है वह बहुत ही लंबे समय तक होता है। यह एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम herbicide है, जिसका मतलब होता है कि यह विभिन्न प्रकार के खरपतवारों को उगने नहीं देता है और बहुत ही लंबे वक्त तक इसका असर और प्रभाव देखने को मिलता है। यदि आपको आज की हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने किसान मित्रों के साथ शेयर कर दीजिएगा।